असलम्वलीकुम students मेरे नाम शुगुता अजीम हैँ आज हम biology के बारे में बढ़ते हैं तो सबसे פहले हम biology का introduction देखते हैं इसके introduction में हम से से पहले biology की तारीफ को बढ़ते हैं What is biology? What is biology? यानि कि biology क्या है इसका मतलब क्या है तो सबसे पहले हम देखते हैं कि biology का word टू वर्ड से derived किया गया है bio means life and log means study study are reasoning or thoughts तो इसकी definition हम यूँ करते हैं कि this study of life is called biology अब देखें life की study क्या है life की study में different living organisms होते हैं यानि कि living organisms की study living organisms की study क्या कहलाती है biology अब इस living organisms में plants भी आ जाते हैं different animals भी आ जाते हैं ठीक है तो इन सब को क्या कहते हैं biology biology अब यहां पे एक सवाल आता है कि हम किस तरह living organisms को understand करते हैं तो इनको understand करने के लिए हम इनका हम इनको देखते हैं कि यहां पे एक सवाल आता है study of living organisms कहा जा रहा है तो इन सब को समझने के लिए हम पढ़ते हैं कि biology में हम देखते हैं कि different structures होते हैं functions होते हैं और इसके इनके कुछ related aspects होते हैं जिनको हम study करते हैं इन सब को क्या कहते हैं biology अब biology की next हम devians को पढ़ते हैं तो इसकी three major devians हैं biology की तीन major devians हैं सबसे पहले क्या है zology उसके बाद है botany biology और third one है microbiology तो सबसे पहले devians जो के zology है इसमें हम पढ़ते हैं कि the study of animals the study of animals called zology ठीक है अब यह animals different types के होते हैं ठीक है आप देखते हैं अब different types के animals हो गए insects की study हो गई और इसी तरह reptiles हो गए different types के animals हो गए तो उन सब को क्या कहते हैं हम zology की study कहते हैं अब next botany को देखते हैं रोज का flower ले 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 सब की study को क्या कहते हैं बोटनी Microbology में क्या है? कि study of different microorganisms study of different microorganisms microorganisms study को क्या कहते है? हम microbiology कहते है यह microorganisms कौन से है? आप देख लें, different bacterias हो गए ठीक है, फंजाई algae and etc इसके बाद यह थी biology की डिविएंस जो कि तीन मेजर डिविएंस थी जिसको हमने यहां पढ़ा next इंशाला हम अपने लेक्शर्स में बाइलोगी की ब्रांचिस को पढ़ेंगे